Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं प्रज्ञा गुप्ता, सहायक प्राध्यापक, स्नातकोत्तर हिंदी विभाग, रांची वीमेंस कॉलेज, रांची। आज आप सबसे अर्थालंकारों पर चर्चा के लिए उपस्थित हूँ। इसके पूर्व हमने शब्दालंकारों पर चर्चा की थी। एमए द्वितीय सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में यह सम्मिलित है। आज सबसे पहले हम उपमा अलंकार के बारे में जानते हैं। काव्य प्रकाश में कहा गया है, साधर्म्यम उपमा भेदे, यानी भिन्न पदार्थों के सादृश्य प्रतिपादन को उपमा कहते हैं। उपमा का अर्थ है समीप से तौलना, अर्थात एक वस्तु के समीप दूसरी वस्तु को रखकर उसकी समानता प्रतिपादित करना। दरअसल अर्थालंकारों का मूलाधार उपमा ही है। उपमा को समझने के साथ हमें उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और सादृश्यवाचक इन्हें समझना होगा। उपमेय का शाब्दिक अर्थ है उपमा देने के योग्य, अर्थात जिसे उपमा दी जाए, जिसकी समता किसी दूसरे पदार्थ से दिखलाई जाए। यदि हम कहते हैं मुख चंद्र सा सुंदर है तो यहाँ मुख उपमेय है, क्योंकि इसकी समता चाँद से की जा रही है। हाथ कमल सा कोमल है कहते हैं तो यहाँ पर हाथ उपमेय है। उपमेय के लिए प्रस्तुत, प्रकृत, विषय, वर्ण इत्यादि शब्द भी आते हैं। उपमेय प्रायः उपमान की अपेक्षा अल्प गुणशाली हुआ करता है। अब उपमान, जिससे उपमा दी जाती है, उपमेय को जिसके समान बतलाया जाता है उसे उपमान कहते हैं। यदि हम कहते हैं मुख चंद्र सा सुंदर है और हाथ कमल सा कोमल है, तो यहाँ चंद्र और कमल उपमान है, क्योंकि इन्हीं के समान मुख या हाथ को कहा गया है। उपमान को अप्रस्तुत, अप्रकृत, विषयी, अवर्ण्य इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। उपमेय की अपेक्षा उपमान अधिक गुणशाली होता है। अब साधारण धर्म, दो वस्तुओं के बीच साम्य प्रतिपादन किसी ऐसे गुण या विशेषता के ऊपर निर्भर करता है जो दोनों में वर्तमान रहती है, दोनों में पाई जाती है। इसी गुण या विशेषता को साधारण धर्म कहते हैं। यदि हम कहते हैं मुख चंद्र सा सुंदर है, तो यहाँ सुंदर साधारण धर्म है। सादृश्यवाचक, उपमेय या उपमान के बीच की समता को बताने के लिए जिस शब्द का प्रयोग होता है उसे सादृश्यवाचक कहते हैं। सा, ऐसा, जैसा, सदृश, समान, तुल्य इत्यादि सादृश्यवाचक शब्द हैं। उपमा का एक उदाहरण प्रस्तुत है। लोचन कुवलय से विशाल, आनन विधु सा शोभाकर। तो यहाँ लोचन को कुवलय सा विशाल बताया गया, आनन को विधु सा शोभाकर बताया गया। यहाँ पर लोचन उपमेय है, कुवलय उपमान है और विशाल साधर्म्य है और से वाचक शब्द है। उसी प्रकार आनन उपमेय है, विधु उपमान है, सा वाचक शब्द है और शोभाकर साधर्म्य है। यहाँ पर तुलना की जा रही है लोचन की कुवलय से और आनन की तुलना विधु से, अतः यहाँ पर उपमा अलंकार है।
उपमा के कई भेद हैं, पूर्णोपमा, लुप्तोपमा, मालोपमा, रसनोपमा, समुच्चयोपमा, लक्ष्योपमा आदि। अलंकारों की श्रृंखला में अब हम रूपक अलंकार के बारे में जानते हैं। उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप रूपक है। आरोप का अर्थ है एक वस्तु के साथ दूसरी वस्तु को इस प्रकार रखना कि दोनों अभिन्न मालूम हो, दोनों का अंतर दिखाई न पड़े। जैसे मुख चंद्र है, यहाँ मुख में चंद्र का आरोप है। मुख और चंद्र के भेद या पार्थक्य को मिटाकर दोनों का अभिन्नतया वर्णन किया गया है, अर्थात दोनों को सर्वथा एक कर दिया गया है। कहने का तात्पर्य है कि मुख और चंद्र एक ही है। आरोप को अभेद और तादात्म्य भी कहते हैं। लक्षण में निषेध रहित इसलिए कहा गया है कि अपह्नुति अलंकार में भी उपमेय में उपमान का आरोप ही रहता है, पर वह निषेध सहित रहता है और रूपक में निषेध रहित। उपमा में उपमेय उपमान के बीच सादृश्य की भावना रहती है और रूपक में तादात्म्य अथवा अभेद की। इसलिए एक आलंकारिक ने कहा है कि उपमेय तिरोभूत भेदा रूपकम उच्यते, अर्थात भेद मिटा देने पर उपमा ही रूपक कहलाने लगती है। उपमा के ही समान रूपक भी बड़ा व्यापक अलंकार है। रूपक के तीन प्रमुख भेद हैं, निरंग, सांग और परंपरित। रूपक अलंकार का एक उदाहरण प्रस्तुत है, जयशंकर प्रसाद की पंक्तियाँ हैं। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, ताराघट उषा नागरी। यहाँ पर उषा में नागरी का आरोप है, अंबर में पनघट का आरोप है और तारा में घट का आरोप है। अतः यहाँ पर रूपक अलंकार है। अंबर को सीधे सीधे पनघट कह दिया गया, तारा को घट कह दिया गया और उषा को नागरी कह दिया गया है। अलंकारों की इस श्रृंखला में हम अब आगे उत्प्रेक्षा अलंकार के बारे में जानते हैं। उत्प्रेक्षा अलंकार में उपमेय में उपमान की संभावना उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा का अर्थ है उत्कट रूप से उपमान को देखना। यहाँ देखने का तात्पर्य है संभावना करना। संभावना ज्ञान की वह कोटि है जिसकी स्थिति संदेह से आगे और निश्चय से पीछे रहती है। यदि हम कहते हैं मुख चंद्र है तो यहाँ पर निश्चय है, मुख है या चंद्र है तो यहाँ पर संदेह है। और कहते हैं मुख संभवतः चंद्र है तो यहाँ पर संभावना है, यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। इसलिए कहा गया है कि संभावना में ज्ञान की कोटि निश्चित नहीं होकर उत्कट प्रबल निश्चय की ओर अधिक झुकी हुई रहती है। इस प्रकार उपमेय में उपमान की संभावना करने पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उपमा की तरह उत्प्रेक्षा में भी कहीं वाचक शब्द रहता है और कहीं नहीं। जहाँ वाचक शब्द हो उसे वाच्या और जहाँ नहीं हो उसे गम्या या प्रतीयमाना उत्प्रेक्षा कहते हैं। मानो, जानो, ईव, मनु, जनु, निश्चय, प्रायः, मेरे जानते आदि उत्प्रेक्षा के वाचक शब्द हैं। उत्प्रेक्षा का एक उदाहरण प्रस्तुत है। छिप्यो छबीलो मुँह लशय, नीले अंचल चीर, मनोकलानिधि झलमलय, कालिंदी के नीर। यहाँ नीले घूंघट के भीतर से अपनी कांति बिखेरते हुए मुख में कालिंदी के जल में झलमलाते हुए चंद्र की उत्प्रेक्षा की गई है। मुँह में चंद्र की उत्प्रेक्षा होने से यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। एक और उदाहरण प्रस्तुत है, प्रसाद जी की पंक्ति है। नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, खिला हो ज्यो बिजली का फूल, मेघवन बीच गुलाबी रंग। यहाँ पर प्रस्तुत नील परिधान से आवृत सुंदर अंग में अप्रस्तुत मेघ के भीतर चमकने वाली बिजली की उत्प्रेक्षा है, ज्यो वाचक शब्द है। अतः यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। अलंकारों की श्रृंखला में हम विभावना अलंकार के बारे में जानते हैं। विभावना में कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति का वर्णन विभावना अलंकार है। विभावना का अर्थ है विशिष्ट कल्पना। कारण के अभाव में कार्योत्पत्ति का कथन विशिष्ट कल्पना से ही संभव है। सामान्य और प्रसिद्ध कल्पना तो यही है कि कारण के रहने पर ही कार्य उत्पन्न होता है, पर कारण के न रहने पर भी कार्य का उत्पन्न होना विशिष्ट कल्पना द्वारा ही प्रतिपादित हो सकता है, इसलिए इसे विभावना कहते हैं। विभावना में कारण के न रहने पर भी कार्य के होने का कहीं तो निमित्त यानी कारण उक्त रहता है और कहीं अनुक्त। इस प्रकार इसके दो भेद हो जाते हैं, उक्त निमित्ता विभावना और अनुक्त निमित्ता विभावना। उक्त निमित्ता में कारण बता दिया जाता है और अनुक्त निमित्ता में वह नहीं कहा जाता है। विभावना का एक सुंदर उदाहरण है जहाँ कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति हो रही है। बिनु पद चलय सुनय बिनु काना, कर बिनु कर्म करय विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिन बानी बक्ता बड़ जोगी। यहाँ पैर यानी कारण के अभाव में चलना कार्य कहा गया है। वैसे ही कान के बिना सुनना, हाथ के बिना कार्य करना, तो इस तरह यहाँ पर कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति हो रही है, इस तरह का कथन है। अतः यहाँ पर विभावना अलंकार है। इसी श्रृंखला में हम अब देखते हैं विशेषोक्ति अलंकार। कारण के रहते हुए भी कार्य का न होना विशेषोक्ति अलंकार है। विशेषोक्ति का अर्थ है खास तरह की उक्ति, सामान्य उक्ति से विलक्षण विशेष प्रकार की उक्ति। विशेष उक्ति में कारण का कथन रहता है, फिर भी कार्य का अभाव बताया जाता है। यह विलक्षण बात है कि कारण रहते हुए भी कार्य न हो। इसी विशेषता के आधार पर इस अलंकार का नाम विशेषोक्ति पड़ा है। यह अलंकार विभावना का उल्टा है, जिसमें बिना कारण के ही कार्य की उत्पत्ति का वर्णन रहता है। विशेषोक्ति के भी दो भेद हैं, उक्त निमित्ता और अनुक्त निमित्ता। उक्त निमित्ता में कार्य की उत्पत्ति न होने का कारण बताया जाता है और अनुक्त निमित्ता में कार्य की उत्पत्ति न होने का कारण नहीं बताया जाता। एक उदाहरण प्रस्तुत है, त्यों त्यों प्यासे ही रहत, ज्यों ज्यों पियत अघाय, सगुन सलोने रूप की जू न चख तृषा बुझाए। यानी जितना पिया जाए उतना ही प्यासा रहना। इसमें कारण पीना के रहने, रहते हुए भी कार्य यानी प्यास का बुझना का अभाव वर्णित होने से विशेषोक्ति है। त्यों त्यों प्यासे ही रहत, ज्यों ज्यों पियत अघा, यानी कि कारण तो है पर कार्य नहीं हो पा रहा है, अतः यहाँ पर विशेष उक्ति है और विशेषोक्ति अलंकार है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगली श्रृंखला में हम तद्गुण, दीपक, तुल्योगिता, परिसंख्या आदि अलंकारों के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।